हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ bholi और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। आज हम 26 जनवरी स्पेशल बहुत ही अच्छी मिठाई बना करके तैयार करने वाले हैं। इसमें आपको आइसक्रीम का, मिठाई का, गाजर के हलवा का और बहुत सारा टेस्ट आने वाला है, तो आप इसे एंड तक ज़रूर देखिए। बहुत ही अच्छी रेसिपी है और आप सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। सबसे पहले मैंने इसे धो करके छील लिया है और इस तरह से छोटे-छोटे पीस में काट करके हम रख लेंगे इसे। और अब एक कढ़ाई में यहाँ पर मैंने पानी चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए, तो तीन ग्लास पानी डाला है मैंने इसमें। अब इसमें जो गाजर हमने काट करके रखा है उसे भी डाल देंगे और लगभग छः सात मिनट के लिए इसे हम cook होने देंगे। तो ढक्कन लगा दीजिए आप। और ये लीजिए, गाजर हमारी पक चुकी है। बहुत ज़्यादा ओवर cook नहीं करना है इसे। और जैसे ही हम निकालेंगे इसे ठंडा पानी में डुबो करके रख देंगे ताकि ये ओवर cook ना हो। तो आप एक कांटा चम्मच डाल के देखिए, अगर कांटा चम्मच आसानी से चली जाती है, बस उतना ही हमें पकाना है इसे। तो जैसे ये ठंडी हो जाए इसे हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट भी तैयार है। अब एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसमें सारा पेस्ट डाल देंगे हम। गैस को अभी मैंने बंद ही रखा है। अब इसी में एक कटोरी पीसी हुई शक्कर डाल देंगे और एक कटोरी दूध है, इसमें मैंने तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर घोल करके डाला है। तो शक्कर आप अपने हिसाब से डालिए, स्वाद अनुसार। यहीं पर पाँच छः बूंद मैंने वेनिला एसेंस का डाला है, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो अगर आपके पास ये है तो आप ज़रूर डालिए और नहीं है तो आप इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें, उससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसे अब गैस को ऑन कर देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें पका लेना है। तो आप इसे कंटिन्यू चलाते रहिए, नहीं तो ये बहुत जल्दी नीचे बैठने लगेगी और बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा इसे बनाने में। मात्र दस मिनट में आपकी ये रेसिपी बन करके तैयार हो जाएगी। और देखिए पाँच मिनट ही हुए मुझे इसे चलाते हुए और ये गाढ़ा होना स्टार्ट हो चुका है। तो अभी आप कंटिन्यू चलाते रहिए इसे। हमें इसे थोड़ा और गाढ़ा गाढ़ा करना है। और ये लीजिए गाढ़ी हो चुकी है। इस तरह से जब हम उठा करके देखेंगे तो ये बहुत धीरे से नीचे गिर रही है, ये देखिए। और अगर हम इसके ऊपर एक लाइन खींचे चम्मच में तो लाइन जो है वो बिखर नहीं रही है, इसका मतलब है कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अब एक कटोरी में हम घी या तेल लगा करके रख लेंगे। तो आप जिस भी कटोरी में आप इसे जमाना चाहते हैं उसे ग्रीस कर लीजिए। इस तरह से इसमें बैटर डालते जाएंगे।
और हल्का सा इसे टैप कर दीजिए ताकि जो भी एयर होगी नीचे में वो निकल जाए। और अब इसे लगभग पाँच छः घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए और सेट हो जाए। तो ये लीजिए, ठंडी होकर के ये सेट हो चुकी है। और ये देखिए, एकदम जेली जैसे बन कर के ये तैयार हो गई है। अब इसे एक चाकू लेंगे, इस तरह से किनारों को छुड़ाते हुए हम इसे निकाल लेंगे। तो बहुत ही आसानी से निकल करके आ जाती है। और यहाँ पर मैंने नारियल का चूरा रखा है, खोपरा जिसे बोलते हैं वही है ये। अब इसके ऊपर हल्का हल्का से नारियल का चूरा डालते जाएंगे। देखिए बहुत ही सॉफ्ट है ये, तो बहुत ही सावधानी पूर्वक कीजिए आप इसे, नहीं तो टूट जाएगी। और इस तरह से इसे चारों तरफ से हम कोट कर देंगे नारियल चूरा से। और अब तैयार है हमारी बहुत ही प्यारी सी टेस्टी सी मिठाई। इसके ऊपर हम पिस्ता डाल देंगे बारीक कटी हुई। और ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी बन करके ये तैयार हुई है। और इसे ठंडी ठंडी सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो अगर आपने एक बार बना लिया तो आपके बच्चे इसे रोज़ बनाने की जिद करेंगे। हलवा का भी टेस्ट आएगा इसमें, आइसक्रीम का भी टेस्ट आएगा और ये मिठाई का भी टेस्ट आएगा। तो 26 जनवरी के लिए ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। और इसमें तीन रंग भी है हमारे तिरंगे झंडे का। तो है ना ये खास रेसिपी, तो आप सब भी इंजॉय कीजिए इसे। और अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।